अस्सलामुअलैकुम, मैं गुलाम रसूल आज फिर आया हूँ एक नए वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा Homemade Arabic style में shawarma हम लोग किस तरीके से बनाते हैं, इसमें हम लोग क्या क्या इस्तेमाल करते हैं, इसे हम लोग किस तरीके से बनाते हैं, मैं आपको पूरा बताने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट्स भी ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर 200 ग्राम चिकन boneless ले लेते हैं, उसे हम लोग स्लाइस कट कर लेते हैं shawarma बनाने के लिए। अब इसमें ऐड कर लेंगे 1 स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट, salt टेस्ट के अनुसार, हाफ स्पून हल्दी का पाउडर, हाफ स्पून जीरे का पाउडर, हाफ स्पून धनिए का पाउडर, थोड़ा सा इलायची का पाउडर, थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर, थोड़ा सा paprika powder, साथ ही साथ थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर लेते हैं। उसके साथ ऐड करेंगे 2 स्पून योगर्ट दही, साथ में ऐड कर लेंगे 2 स्पून ऑयल। अब इसे हमें अच्छे से मिला लेना है। मिला लेने के बाद 10 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। देखिए 10 मिनट जब हमारा हो जाएगा रेस्ट किया हुआ, उसके बाद एक पैन लेते हैं, उसमें ऐड कर लेंगे 2 स्पून ऑयल। इसे थोड़ा गर्म कर लेते हैं। मैरिनेट किया हुआ चिकन इसमें ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद इसे हमें कुक कर लेना है पहले चिकन को अच्छे से। जब चिकन थोड़ा अच्छा से कुक हो जाए उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 1 पीस लेमन का जूस, ताकि ये थोड़ा मज़ेदार हो जाए। अब इसे थोड़ा ड्राई कर लेते हैं अच्छे से। अच्छे से ड्राई कर लेने के बाद इसे बॉल में निकाल लेते हैं। देखिए हमारा यहाँ पर ही shawarma का चिकन रेडी हो चुका है। साथ में हमारा फ्रेंच फ्राई रहेगा, onion slice, tomato slice, lettuce, cucumber pickle, jalapeno और साथ में रहेगा shawarma का सॉस। shawarma का सॉस हम लोग किस तरीके से बनाते हैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चेक कर लें। अभी यहाँ पर ही Arabic bread ले लेते हैं सबसे पहले, उसके ऊपर हम लोग यहाँ पर ही shawarma का सॉस लगा लेते हैं। ऊपर से हमें चिकन ऐड कर लेना है, बाद में फ्रेंच फ्राई ऐड करेंगे, उसके बाद हमें लेटूस ऐड कर लेना है, उसके बाद हमें ऐड करना है onion slice, tomato slice 2 से 3 पीस, कुकुम्बर पिकल्स स्लाइस किया हुआ, साथ में एलापीनो थोड़ा सा, उसके ऊपर से हम ऐड कर लेंगे shawarma का सॉस। shawarma का सॉस ऐड कर लेने के बाद इसे अच्छे से हमें रोल कर लेना है। रोल कर लेने के बाद इसे बटर पेपर में ऐड कर लेते हैं, रोल कर लेते हैं बटर पेपर के साथ। ये हमारा Arabic style में chicken shawarma रेडी हो चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।